नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन कुमार Patna से कुछ हृदय रोगों के बारे में बताऊंगा। जैसा हम लोग सभी जानते हैं कि हम लोग भारत देश में काफ़ी ज़्यादा इंसिडेंस हृदय रोगों का बढ़ गया है और साथ में कई अन्य बीमारियों का जैसे high blood pressure, sugar, diabetes और हार्ट अटैक्स काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। इवन अभी काफ़ी यंग एज में ऐसा होने लगा है। तो आज हम लोग इस बारे में कुछ बात करेंगे कि इससे कैसे हम लोग बचें और क्या प्रिकॉशंस लें या अगर किसी को कुछ हृदय रोग है तो कैसे उसका समाधान करें। तो सबसे पहली बात तो यहाँ पर यह है कि इसके क्या रिस्क फैक्टर्स होते हैं। जैसे सबसे इम्पोर्टेंट रिस्क फैक्टर्स है कि हाई ब्लड प्रेशर, दूसरा है कि डायबिटीज़ का होना। तो हम लोग सबसे पहले है कि सही समय पर इन इन, इन रिस्क फैक्टर्स का डायग्नोसिस हो। अगर किन्हीं को डायग्नोस होता है high blood pressure, high blood sugar, तो इसका सही से इलाज हो। दूसरा, तनाव मुक्त जीवन में रहें, डेली एक्सरसाइज करें। अगर किन्हीं को कोई रिस्क फैक्टर है या नहीं भी है तो एक डेली कम से कम आधे घंटे के लिए वॉक करें तेज़ी से, और जिससे कि काफ़ी हद तक ब्लड प्रेशर से बच सकते हैं, हृदय रोग से भी बच सकते हैं। और अगर किन्हीं को ब्लड प्रेशर है या शुगर की बीमारी है तो सही से कंट्रोल करें, डॉक्टर का सलाह को मानें और साथ साथ में सही लाइफस्टाइल इंटरवेंशंस जैसे तनाव मुक्त जीवन, खान पान में खान पान में संतुलित भोजन करें, जैसे कम वसायुक्त भोजन लें या ज़्यादा हरी सब्जियों, fruits, fresh fruits, fresh vegetables का सेवन लें, और जिससे कि हम लोग काफ़ी हद तक इससे बच सकते हैं। अगर किन्हीं को हृदय रोग होता है तो इसमें भी कई तरह के हो सकते हैं। एक तो स्टेबल डिजीज़ बोलते हैं, एक हार्ट अटैक होना। सडनली किसी को अगर हृदय में या छाती में भारीपन महसूस होता है या दर्द होता है तो कभी इसको नेग्लेक्ट नहीं करें, तुरंत डॉक्टर के पास जाएं। कई बार ऐसा होता है कि लोग सोचते हैं कि ये गैस के कारण है या पेट के कारण है और इसको इग्नोर करते हैं। तो अगर किन्हीं को ऐसा भारीपन का महसूस होता है छाती में या धड़कन असामान्य लगता है तो इसको कभी इग्नोर नहीं करें और तुरंत डॉक्टर के पास जाएं। उसमें हम लोग ईसीजी करने के बाद ये डायग्नोज करते हैं कि अगर इनको कोई हार्ट की समस्या है या कोई गैस के कारण है, तो एटलीस्ट डॉक्टर की सलाह अवश्य लें, क्योंकि अगर हार्ट अटैक होता है उसमें सही समय पर इलाज काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि ये हृदय की रक्त धमनियों में कहीं पर रुकावट की वजह से होता है। और आजकल ऐसा फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं कि अगर किसी रक्त धमनी में 100% रुकावट भी हो जाती है तो उसे तुरंत खोला जा सकता है और सही समय पर यह करने से काफ़ी हद तक जान बचाई जा सकती है। तो इस मामले में गंभीरता से अगर कभी ऐसा सिम्टम्स होता है तो तुरंत डॉक्टर का सलाह लेना चाहिए। दूसरा, स्टेबल सीएडी जब होता है, जब किसी को चलने से, किसी खास खास दूरी पर चलने से या सीढ़ी चढ़ने से किन्हीं को भारीपन महसूस होता है, छाती में दर्द होता है और रुकने से ठीक हो जाता है, तो यह हृदय रोग का लक्षण हो सकता है। इस केस में भी कुछ खास दवाइयाँ होती हैं, उसको लेना होता है और साथ में सही लाइफस्टाइल इंटरवेंशंस, साथ में शुगर का इलाज, ब्लड प्रेशर का इलाज और दवाइयों का सेवन, ये सब नियमित रूप से करना होता है। और उसके नियमित रूप से इन उपचारों के बाद हम लोग काफ़ी हद तक हृदय रोगों के कॉम्प्लिकेशन से बच सकते हैं, काफ़ी हद तक इसके साइड इफ़ेक्ट से बच सकते हैं। अगर किन्हीं को हार्ट की पंपिंग कमज़ोर हो गई है, श्वास में तकलीफ़ होती है, उसके लिए भी नियमित रूप से दवाओं का सेवन और कम नमक युक्त भोजन ऐसा करने से काफ़ी हद तक हम लोग बच सकते हैं। तो हमारी सलाह यही रहेगी, नियमित रूप से व्यायाम करें, नियमित रूप से कम से कम आधे घंटे तक रोज़ टहलें सभी लोगों के लिए और ख़ासकर बच्चों के लिए कि शुरुआत से ही गलत आदत ना करें, स्मोकिंग, ड्रिंकिंग, ये सब गलत जो हैबिट्स हैं उसको ना पड़ने दें और रोज़ व्यायाम करना शुरुआत से ही करें और खाने में जंक फूड्स अवॉइड करें और नियमित रूप से काफ़ी फ्रेश वेजिटेबल्स और फ्रेश फ्रूट्स का सेवन करें। धन्यवाद।